W Academy में आपका स्वागत है। तो आज समझते हैं पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर इमरान खान के बारे में। तो इमरान खान पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर हुआ करते थे, लेकिन अब इनको हटा दिया गया है। अब इनके जगह पर एक नए पीएम को चूज किया गया है। तो वो कौन है? तो shehbaz sharif है, जो nawaz sharif के छोटे भाई हैं। तो आखिर इमरान खान के अंदर कौन सी कमियां रह गई थी जिसके कारण इनको हटा करके एक नए पीएम को मतलब इलेक्ट किया गया, जो shehbaz sharif हैं, जो nawaz sharif के छोटे भाई हैं। तो कोई ना कोई तो कमियां रह गई होंगी, या फिर इन्होंने देश के लिए कुछ बेहतर नहीं कर पाया या कर पाया। तो सारे डिटेल्स इसके बारे में हम समझते हैं। तो सबसे पहले इमरान खान के बारे में पूरा डिटेल्स जानते हैं। तो इमरान खान उन्नीस सौ बावन में इनकी पैदाइश हुई। 18 साल की एज में उन्होंने क्रिकेट की शुरुआत की। उन्नीस सौ इकहत्तर में इन्होंने टेस्ट सीरीज़ इंग्लैंड के खिलाफ खेली। उसके बाद उन्नीस सौ बानवे में इन्होंने वर्ल्ड कप जीता। तो इन्होंने इनकी जो पढ़ाई हुई थी ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी से हुई थी। तो सबसे पहले इनके पार्टी के बारे में जानते हैं। तो इमरान खान की जो पार्टी थी पीटीआई थी। तो पीटीआई का फुल फॉर्म क्या होता है? पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ। तो इनकी पार्टी थी जो उन्नीस सौ छियानवे में इसको क्या किया गया, स्थापित किया गया, यानी कि इसकी स्थापना हुई उन्नीस सौ छियानवे में। उसके बाद से इनकी पार्टी डे बाय डे थोड़ी इंक्रीज होती गई, इंक्रीज होती गई। जो अपोजिशन पार्टी थी उनका नाम था पीएमएल, यानी कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग, पीएमएल पाकिस्तान मुस्लिम लीग जो अपोजिशन पार्टी थी, यानी कि नवाज शरीफ की जो पार्टी थी, यानी कि उनके छोटे भाई कौन, shehbaz sharif, PML Pakistan Muslim League party थी। तो इन दोनों में मतलब टक्कर, यानी कि अपोजिशन पार्टी थे किसके, पीटीआई के पार्टी कौन, पीएमएल थे, यानी कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग थे। तो इससे पहले आपको पूरा डिटेल्स जानते हैं, पहले इमरान खान के बारे में जानते हैं। आठ जनवरी 2015 में इमरान खान ने इन Islamabad Saudi Arabia and Iran की क्या की, दूतावासों की दौरा की, एम्बेसीज की दौरा की। उसके बाद से क्या हुआ, उस, उन्होंने उस पर बातचीत की, जितने सारे मामले थे सुलझाया और बातचीत, और सारे जितने मामले थे उस पर बातचीत रखी और सुलझाया। उसके बाद से 2018 में सऊदी के एक बैंक ने, इस्लामिक डेवलपमेंट बैंक ने इनको four point five billion dollar, four point five billion dollar इनकी तेल की जो फाइनेंशियल जो सुविधा एक्टिव की, जो फाइनेंशियल सुविधा क्या किया, एक्टिव किया। बड़े भाई के बारे में जानते हैं, क्राइम्स, क्रिमिनल्स, मर्डर एंड बहुत सारे पैसे की लूट-फूट, बहुत तरह की केसेस इनके ऊपर है। यहाँ तक कि इनको फांसी की सज़ा भी सुना दिया गया था इनके ऊपर, जो नवाज शरीफ के ऊपर बहुत सारी करप्शन, लूट फूट, देश को बर्बाद करना, बहुत तरह की मतलब इनके ऊपर केसेस इनके बड़े भाई के ऊपर, जो फिलहाल के जो प्राइम मिनिस्टर, जो फिलहाल प्राइम मिनिस्टर बने हुए हैं shehbaz sharif के बड़े भाई nawaz sharif, जो तीन बार प्राइम मिनिस्टर बन चुके हैं, कौन, nawaz sharif, और उनके ऊपर बहुत सारे केसेस हैं। तो उनके छोटे भाई, उनकी वजह से इनके छोटे भाई shehbaz sharif को भी जेल में जाना पड़ा है, ताकि इनके भाई ही थे जो अभी फ़िलहाल बने हैं, उनके वजह से, बड़े भाई की वजह से भी छोटे भाई भी जेल जा चुके हैं। जो उस टाइम पीएम कौन थे, इमरान खान थे। तो इनको भी इनका सामना करना पड़ा है, जो पीएमएल इनकी पार्टी है। तो इनको बता देते हैं कि कैसे इलेक्ट हुए, कैसे shehbaz sharif इलेक्ट हुए थे, इसके बारे में पूरा डिटेल्स जानते हैं। तो सबसे पहले आपको बता देते हैं कि इमरान खान के खिलाफ बहुत तरह के लोग क्या किए कि उनके खिलाफ हो गए और कितने सपोर्टर्स भी हैं। तो संस जो इनके सारे जितने संसद थे इमरान खान के और उनके संसद थे, तो एक सदन में क्या हुआ, इलेक्ट किया गया। तो नवा shehbaz sharif का कहना था कि भाई इसको मतलब इस संसद में वोटिंग हो, क्या हो, संसद की वोटिंग हो, सदन में संसद की वोटिंग हो, किसको वोट कितना मिल रहा है, नहीं मिल रहा है, तो इसी बातों का रखा गया। लेकिन ये आपको इमरान खान का कहना था कि नहीं ऐसा ना हो, इसको बहुत मतलब रोके। कौन? इमरान खान ने इसको बहुत रोके, लेकिन नहीं रोका गया। उनका कहना था इमरान खान का कि भाई इलेक्शन हो, वोटिंग हो, उसके बाद से पीएम को चूज किया जाए, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। लेकिन उसके बाद से क्या हुआ कि सदन में वोटिंग हुआ, तो वोटिंग में एक सौ बहत्तर, मतलब कहने का मतलब एक सौ बहत्तर सांसद अगर पीएम जो पहले पीएम थे इमरान खान थे, इनके खिलाफ वोट कर दिए, एक सौ बहत्तर, वन सेवेंटी टू लोग इनके खिलाफ क्या किए, वोटिंग कर दिए, तो इमरान खान को हटा दिया जाएगा और shehbaz sharif को पीएम बना दिया जाएगा। लेकिन एक सौ बहत्तर क्या एक सौ चौहत्तर लोग इमरान खान के खिलाफ हो गए। यहाँ तक कि इनके इमरान खान के खुद जो सांसद थे, दर्जनों सांसद इनके खिलाफ हो गए। किसके खिलाफ? इमरान खान के खिलाफ हो गए, इमरान खान के खिलाफ हो गए। और क्या किए, इनको वोटिंग कर दिए। किसको? shehbaz sharif को। तो एक सौ चौहत्तर लोग इनके खिलाफ हो गए, किसके? इनको वोटिंग हो गया, जिससे इनको क्या किया गया, प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान का बना दिया गया। इनके ऊपर ये भी जेल जा चुके हैं, यानी कि अपने बड़े भाई की वजह से, तो इनको पीएम के रूप में बना दिया गया। shehbaz sharif जो थे ये भी पंजाब के तीन बार सीएम रह चुके हैं। कौन? shehbaz sharif पंजाब के तीन बार सीएम रह चुके हैं। अब इनका एक मेन रोल अब ये होने वाला है कि इनके बेटा हमजा को अब पंजाब के मतलब सीएम बनाएंगे, चीफ मिनिस्टर बनाने की उम्मीद में है। यानी कि अब तो ये पीएम बन गए, अब इनको ये है कि अब अपने बेटा को सीएम बनाने की ही कर रहे हैं। तो इमरान खान की क्या वजह थी जिसके कारण इनको हटाया गया? तो सबसे बड़ा इनका क्या था, अविश्वासन प्रस्ताव किया गया। इनके ऊपर क्या किया गया, अविश्वासन प्रस्ताव किया गया, यानी कि नॉन कॉन्फिडेंस, यानी इनके ऊपर क्या किया गया, नॉन कॉन्फिडेंस। यानी कहने का मतलब है जो देश को कैसे चलाना चाहिए इमरान खान को, कैसे नहीं चलाना चाहिए। तो इन्होंने अपोजिशन पार्टी का कहना था कि इन्होंने जो देश चलाया अनकॉन्स्टिट्यूशनल, यानी कि संविधान के खिलाफ इन्होंने देश चलाया, जो संविधान कहता है उस उसको ना मानते हुए अपने मतलब टॉपिक पे अपने माइंड से इन्होंने देश चलाया, लेकिन देश सही चलाया। ये नहीं, इनके सपोर्टर बहुत ज़्यादा इमरान खान के, अभी भी इनके सपोर्टर्स बड़े बड़े पार्कों में, रोडों पर हज़ारों की तादाद में, कोई पार्क में मतलब प्रोटेस्ट कर रहे हैं कि कम बैक इमरान खान। तो इनके ऊपर कि बहुत सारे सपोर्टर्स हैं जो इनको सपोर्ट कर रहे हैं कि फिर से इमरान खान को प्राइम मिनिस्टर बनाया जाए, हमें वही पीएम चाहिए। जो इनके सपोर्टर्स है कुछ और बोल रहे हैं, इनके जो सपोर्टर्स है बोल रहे हैं कि भाई ये nawaz sharif जो पहले किए थे भले से लूटे लेकिन विकास तो किया। लेकिन इनके सपोर्टर्स कह रहे हैं कि जो पेंडेमिक था कोविड नाइन्टीन और पूरे मुल्क का जो हालात चल रहा है, दुनिया का जो हालात चल रहा है, थोड़ा डगमगाया हुआ है, उसके कारण महंगाई हो गई। तो इनका क्या रोल था इमरान खान जो डिसमैनेजमेंट हुआ था, इनका क्या हुआ था डिसमैनेजमेंट, जो देश का जो मैनेजमेंट था सही से नहीं कर पाए, यानी कि उसमें कुछ महंगाई हो गई, खाद्य पदार्थ क्या हुआ था महंगा हो गया था वहाँ पे। और पाकिस्तान की जो रुपया थी, डॉलर थी, डॉलर में यानी कि रुपया जो थी घटते गया, ठीक है, डाउन होते गया, जिसके कारण महंगाई होने लगा, खाद महंगा हो गया। और क्या हुआ कि जो पाकिस्तान के जो सेना है, किसको, इमरान खान को जो सपोर्ट करते थे, और जो गठबंधन था वो क्या हुआ कि धीरे धीरे टूटते गया टूटते गया। उसके बाद से एकदम गठबंधन सेना के तरफ से इमरान खान का टूट गया, यानी कि बातचीत बंद होने लगा। उसके बाद से क्या हुआ कि सेना ने भी इमरान खान का साथ देना छोड़ दिया, जिसके कारण इनका सरकार गिर गया। तो बहुत तरह की कारणें हो सकती हैं, लेकिन अब तक में इमरान खान का पूरा वर्ल्ड में तारीफ हुआ है। क्या तारीफ हुआ है, यानी कि कोविड नाइन्टीन में, इस पेंडेमिक में कैसे मतलब अपने देश को चलाए, कैसे कंट्रोल किए, बहुत कम लोग वहाँ पे मरे, कहाँ पे, पाकिस्तान पे। तो इमरान खान का कहने का मतलब ये है कि हमारा जो सरकार गिराया गया, किसके कारण गिराया गया, तो अमेरिका ने इसमें बहुत बड़ी रोल यानी कि भूमिका निभाई है हमारे गवर्नमेंट को गिराने में, यानी कि इमरान खान को गिराने में इनका कहना है कि अमेरिका की इसमें बहुत बड़ी चाल है। क्यों चाल है? क्योंकि इन्होंने रूस में गया हुआ था, ठीक है, और चीन से भी कुछ बातचीत थी, और अफगानिस्तान को लेकर के अमेरिका ने बहुत बड़ा गेम खेला, उन्हीं के कारण अविश्वास प्रस्ताव मतलब ये चीज़ हुआ, यानी कि नॉन कॉन्फिडेंस। तो उन्होंने सीधा पाकि, पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर जो इमरान खान थे, सीधा अमेरिका के ऊपर थोपा है कि उन्हों उन मतलब उनकी ये कमी है और उनका ही जो रोल है जो ये देश के अंदर इतना मतलब तफरका हो गया है, यानी कि हमें प्राइम मिनिस्टर से हटा दिया गया। तो बहुत बड़ी साजिशें चल रही थी। तो अब बताते हैं कि इनको बहुत सारे मुल्क कंग्रेचुलेट कर किए हुए हैं, तो अब कैसे चलाते हैं, इनका कहने का मतलब है अब हमने हम इनके पास कितना और एक साल बचे हुए हैं, तो एक साल में क्या करते हैं क्या नहीं करते हैं। दो हज़ार तेईस में इलेक्शन होगा, तो पाकिस्तान के ऐसे कोई पीएम नहीं है जो पाँच साल तक शासन किया है, कोई ऐसा पीएम नहीं है। तो अब ये आए हैं, अब लग रहा था क्या कि इमरान खान पाँच साल तक चला सकते हैं, लेकिन इमरान खान के रहते वक्त अब तक मतलब वहाँ की जो करप्शन थी, जो आतंकवाद थी, बहुत सारे देश के अंदर बम मार देना, मस्जिदों में बम मार देना, ये सब कंट्रोल था इमरान खान के अंदर। मतलब ये थी कि ये सब में जो मस्जिद में बम मार दिया जाता था, इधर करप्शन वो करप्शन, तो ये सब के मामले में करप्शन अभी कम था। लेकिन अब आगे क्या होता है, नए प्राइम मिनिस्टर है, देश को कैसे चलाते हैं, अब इनके ऊपर है। तो उम्मीद करते हैं वीडियो आपको समझ में आएगा। तो वीडियो समझ में आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Okay bye, thank you, salute you.